दोस्तो जैसा कि आप जानते होंगे इस्टन कंट्री वाले लोग यानि कि हम भारतियों लोगों का मुख की खाना दाल चावल रोटी सब्जी है और यह खाना नॉर्मली भारतियों लोगों के घरों में बनता है इसे काफी जादा यहां पसंद भी किया जाता है लेकिन आपके इस वीडियो में अमरिकन लोग नॉर्मली क्या खाते हों उसके बारे में जानेंगे भारतियों घरों में अगर सुबह की नास्ते की बात करें तो में करूप से प्राठे पोहे और कुछ रूलज रियाज में माड़ भात चोखा और कुछ घरों में साउध इंडियन खाना इ स्किट ग्रेवी, इंगलिस मफीन, होट डॉग और ब्रेट में जेम मिला कर खाते हैं और कभी कवार तो अंडे से बनी डीज जैसे ओमलेट, एक सेंडवीच भी खा लिया करते हैं यह अमरिका का सुबह सुबह का नॉर्मली नास्ता होता है ओही दोस्तों अगर हम बात करें भारतियों दोपर के खाने के बारे में यानि की लंच के बारे में तो भारतियों लोग चावल, डाल, सबजी को ज़्यादा पसंद करते हैं यहां के लगबग हर घरों में यहां खाना बनता है क्योंकि यहां बारत की परमुक खाना है इसलिए इसे लंच में यहां के लोग वही अमरीकन लोग भारत से बिलकुल विपरित लंच में सेंडवीच, वर्गर और कुछ लोग हॉट डॉग खाते हैं दोस्तों अमरीका में या परमुक खाने के तरह खाते हैं जैसे हम लोग दाल चावल सबजी खाते हैं और इसे दोपर में अमरिकन लोग सेंबिच या वर्गर खाया करते हैं दोस्तो रात के खाने के बारे में बात करें तो हम भारतियों लोग रोटी, सबजी या कोई हलका खाना रात को पसंद करते हैं लेकिन अमरिकन लोग का डिनर भारतियों लोगों से बिलकुल डिपरेंड होता है। यहां के लोग रात को हेवी खाना पसंद करते हैं। यानि डिनर के रूप में अमरिकन लोग बीजा या चिकन से बने डिस को पसंद करते हैं। और कुछ लोग तो डिनर में बर्गर भी खाना पसंद करते हैं। अमरीका में रोटी चावल दाल सबजी तो एस्पेसल खाना होता है। जितना कोमन इंडिया में रोटी भात होता है, वहां उतना ही ये एस्पेसल खाना होता है। वहां के लोग तो कभी कबार रोटी चावल खाते हैं जैसे हम लोग कभी कबार पीजा और बर्गर खाते हैं कहने का मतलब है कि इंडिया के ठीक उल्टा वहां का खाना होता है तो दोस्तो यह थी अमरिकन लोग और इंडियन लोग क्या खाते हैं उसके बारे में कुछ जानकारिया मैं उम्मीद करता हूँ यह वीडियो आपको जरूर अच्छी लगी होगी अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को सस्क्राइब कर लें आपका किमती वक्त देने के लिए बहुत बहुत धन्नवाद